गुज़िश्ता साल जनवरी के अंदर BANGLADESH की एक्सपोर्ट 11.4% इंक्रीज़ हुई है, यानी BANGLADESH की जो जनवरी के महीने के अंदर एक्सपोर्ट रही वो 5.72 बिलियन डॉलर्स रही, जो कि एक इम्प्रेसिव अमाउंट है। अगर आप जनवरी 2023 को कंपेयर करें जनवरी 2024 के साथ तो एक्सपोर्ट बढ़ी है BANGLADESH की। डेली सन इस पर रिपोर्ट कर रहा है कि export earnings up by 11.45% in January. Last month, the country earned $5.72 billion, which was 0.69% less than the target. Exports reached $5.13 billion in January of fiscal year 23. यहाँ पे अब एक इंटरेस्टिंग बात है, BANGLADESH के अंदर आप जानते हैं कि एक India out campaign चल रही है और बायकॉट इंडियन प्रोडक्ट्स कैंपेन चल रही है, जिसका मकसद मार्केट से इंडियन गुड्स को ख़त्म करके और उसकी जगह पे दूसरे जो गुड्स हैं और स्पेशली बांग्लादेशी जो गुड्स हैं उनको प्रमोट करना। इसकी वजह वो ये बताते हैं जिन्होंने India out campaign start की है कि हमारे इंटरनल मामलात में इंटरफेरेंस होती है। लेकिन India BANGLADESH ट्रेड की अगर आप थोड़ी सी कुंडली निकालें तो इलेक्शन से पहले ही India BANGLADESH ट्रेड का डिक्लाइन जो था वो शुरू हो चुका था, डाउनवर्ड्स ट्रेंड था। मतलब अप्रैल से लेके गुज़िश्ता साल अप्रैल से लेके गुज़िश्ता साल अक्टूबर तक ये ट्रेंड डाउनवर्ड रहा और उसके बाद भी डाउनवर्ड रहा। इसकी मेन वजह यह है कि ये वो टाइम है जब अपोजिशन की जानिब से मुजाहरे शुरू हो चुके थे। बांग्लादेशी अपोजिशन वालों ने मुजाहरे जब शुरू किए उसके अंदर खुल के ये बातें होने लगी कि INDIA हमारे इंटरनल मामलात में इंटरफेयर कर रहा है और वो अवामी लीग को सपोर्ट कर रहा है। तो उस टाइम में इंटरेस्टिंगली INDIA का जो ट्रेड है वो डिक्लाइन हुआ है, हालांकि उस वक्त कोई India out campaign नहीं चल रही थी और ना ही बायकॉट इंडियन प्रोडक्ट्स कैंपेन चल रही थी। अगर मैं आपको INDIA का एक बड़ा न्यूज़ आउटलेट इकोनॉमिक टाइम्स दिखाऊं तो इसके अंदर रिपोर्ट हो रहा है कि India Bangladesh trade down in pre election season, ये लास्ट ईयर की आपको मैं दिखा रहा हूँ। और इसमें वो कहते हैं कि Indian exports to Bangladesh between April and October 2023 declined by 13.3% while imports saw a marginally smaller 2.3% dip according to data from the Department of Commerce. तो you see एक डिक्लाइन पहले से ही था और ऊपर से ये जो India out trend start हुआ है। नाउ इसमें एक आपको इंटरेस्टिंग ख़बर शेयर कर दूं कि कुछ ऐसी डील्स होने वाली हैं जिस वजह से फिगर्स आपको बढ़ती हुई नज़र आएंगी आने वाले दिनों में कि INDIA की जो एक्सपोर्ट थी BANGLADESH के अंदर वो बढ़ गई। अब ये India out campaign के साथ आप इसको कंपेयर यूं भी नहीं कर सकते क्योंकि ये BANGLADESH की गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट पे एक्सपोर्ट INDIA की हो रही होगी BANGLADESH के अंदर, यानी पब्लिक की डिमांड हो ना हो लेकिन BANGLADESH की तरफ INDIA की चीज़ें आएंगी, गवर्नमेंट रिक्वेस्ट करेगी। क्या चीज़ें आ रही हैं? ऑनियन और शुगर मेनली, क्योंकि रमज़ान आ रहा है और रमज़ान के अंदर ये जो दोनों चीज़ें हैं ये BANGLADESH के अंदर चूँकि शॉर्ट हैं तो हस्ब आदत एज़ यूजुअल अवामी लीग ने फ़ैसला किया हुआ है कि ये दोनों चीज़ें हम INDIA से मंगवाएंगे। हालांकि INDIA ने बैन लगा के रखा हुआ है काफ़ी टाइम से लेके कि हमने शुगर और ऑनियन नहीं बेचने किसी को, क्योंकि उनकी अपनी मार्केट के अंदर शॉर्टेज है और अगर वो बैन एक्सपोर्ट का हटा देंगे तो उनकी अपनी मार्केट में ये दोनों कमोडिटीज़ एक्सपेंसिव हो जाएंगी। इसके बावजूद बड़ी तादाद में जो अवामी लीग की सरकार है वो ये दो कमोडिटीज़ लेने जा रही है रमज़ान के अंदर और इस वजह से होगा ये कि आपको फेब्रुवरी की जो और मैं भी जब भी ये रमज़ान से पहले अलाउ कर दें, अथोराइज़ कर दें इंडियंस की ठीक है आप BANGLADESH को सेल करें, तो आपको एक्सपोर्ट की डेटा बढ़ती हुई नज़र आएगी। तो इसको Indian media जो है एज अ propaganda यूज़ करेगा, ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ। Indian media propaganda ये करेगा कि देखिए India out campaign जो है वो फ्लॉप हो गई है और ये देखिए बायकॉट इंडियन प्रोडक्ट्स कैंपेन जो है वो फ्लॉप हो गई है क्योंकि हमारी एक्सपोर्ट बढ़ी है ज़्यादा। हालांकि इसके अंदर ये एक एक्सेप्शनल केस आपको नज़र आएगा जो कि बाकी के बायकॉट कैंपेन से बिल्कुल डिफरेंट है। फाइनेंशियल एक्सप्रेस की आप ज़रा ये खबर देख लीजिए कि bid to import sugar onion from India amid export ban, और इसमें वो मज़ीद रिपोर्ट कर रहे हैं कि official said the Ministry of Commerce said Bangladesh sought the permission for importing 100,000 tons of sugar। आप देख रहे हैं कितना बड़ा वैल्यू है, 100,000 टन्स जो है वो शुगर उनको लेनी है और 50,000 tons of onion, aimed at keeping the supply and prices stable during the holy month when the demand for these items usually spikes in the country। और INDIA मोस्ट प्रोबेबली इसकी इजाज़त दे भी देगा। तो इस तरह की डील्स और एक दो और भी डील्स सुनने में आ रहा है कि वो भी BANGLADEsh जो है वो देने जा रहा है INDIA को। तो इसकी वजह से जो INDIA की एक्सपोर्ट की फ़िगर है वो बढ़ेगी इस महीने भी और मे बी अगले महीने भी ये बढ़ेगी। तो इसको फिर एक बड़ा प्रोपेगेंडा करके आपको Indian media के अंदर दिखाया जाएगा, डिस्करेज करने की भी कोशिश की जाएगी, डीमोरलाइज करने की भी कोशिश की जाएगी India out campaign चलाने वाले फोर्सेस को। अब देखते हैं वो इसमें कामयाब होते हैं या नहीं होते। लेकिन एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ये हुई है कि बाइडन सरकार, जिन्होंने एक लंबे अरसे तक शेख हसीना के ऊपर दबाव बना के रखा कि free and fair election, free and fair elections, चूरन बेचते रहे, लेकिन उन्होंने जनाब एक ख़त लिख दिया है और वो ख़त लिखा है उन्होंने शेख हसीना को। और ख़त लिख के उन्होंने क्या बोला है? उन्होंने ख़त लिख के बोला है कि ऐसा है कि हम आपके साथ काम करना चाहते हैं भाई, we are ready to work with you। अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या हो गया है, मतलब ये टोन चेंज क्यों हो गई है? क्योंकि स्पेस क्रिएटेड है। BANGLADEsh इंपॉर्टेंट है, शेख हसीना, अवामी लीग, कोई और पार्टी इंपॉर्टेंट हो ना हो, BANGLADEsh इंपॉर्टेंट है because of Bay of Bengal। तो वहाँ पर इनके ताल्लुकात ख़राब BANGLADEsh के वेस्ट वालों के साथ because of elections. और उधर china ने क्या किया कि स्टेट विजिट का उन्होंने इनविटेशन दे दिया अवामी लीग को, शेख हसीना साहिबा को, कि आइए हमारे मुल्क में आप तशरीफ़ ले आइए स्टेट विजिट के तौर पर, वो गेस्ट के तौर पर जाएंगे वहाँ पे। तो आप देखिए कि एक स्पेस थी जिसको china फिल करने की कोशिश कर रहा था, तो उस पर मेरे ख्याल से अमेरिकन्स ने थोड़ा सा यहाँ पर एक रिलैक्सेशन दिखाई है और उन्होंने ये ख़त लिखा है शेख हसीना को कि we are ready to work with you। New Age Bangladesh इस पर रिपोर्ट कर रहा है कि US to support Bangladesh economic goal, Biden writes to Hasina। और इसमें वो मजीद कहते हैं कि United States President Joe Biden has written to Prime Minister Sheikh Hasina expressing his willingness to work together to achieve Bangladesh economic goals। He also expressed willingness to partnering with Bangladesh on their shared vision for a free and open Indo-Pacific। जहाँ पर भी आपको ये वर्ड नज़र आए ना इंडो पैसिफिक, वहाँ पर समझ जाइया करिए कि ये china से लिंक्ड है। अमेरिका जहाँ भी इंडो पैसिफिक बोले तो वो बेसिकली वहाँ पर china का एंगल होता है, क्योंकि ये इंडो पैसिफिक इत्तेहाद उन्होंने बनाया ही china के अगेंस्ट है। ये एंटी china स्ट्रेटजी है, कंटेनमेंट ऑफ china की स्ट्रेटजी है। और कहीं ना कहीं पे अब भी वो बिल्ली के ख्वाब में छीछड़े जिसे कहते हैं, अब भी इनको उम्मीद है कि BANGLADEsh जो है वो china के अगेंस्ट हमारा हेल्प करेगा और इस तरह से, which is nonsense actually. ऐसा हो नहीं सकता। जो वो चीज़ चाह रहे हैं ना BANGLADEsh से, they can never provide them। मतलब बीएनपी की ही गवर्नमेंट क्यों ना आ जाए, नहीं मिल सकता, फुल स्टॉप। भाई आप ये चाहते हैं कि एंटी china बन जाए एक तरह से, जैसे INDIA बना हुआ है, तो वो नहीं हो सकता यहाँ पे, because Bangladesh की सप्लाई लाइन जो है वो डिपेंड करती है china के ऊपर, तो ये नहीं हो सकता। अब देखिए इन्होंने इनविटेशन इस वजह से, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया कि इस वजह से भेजी है because वहाँ china इस गैप को फिल कर रहा था, अमेरिका का पत्ता काटने में लगा हुआ था BANGLADEsh के अंदर। तो एक टाइमली इन्होंने एक सिग्नल दिया है अमेरिकन्स ने कि सी सारी कश्तियाँ थोड़ी जलाई हैं हमने, still we are ready to work with you। हाँ हमें एक कंसर्न है आपके इलेक्शंस के ऊपर और ये सारा कुछ, लेकिन हम आपके साथ काम करना चाहते हैं। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है इन हवालों से। यकीनी तौर पर शेख हसीना साहबा खुश होंगी इस पर कि एक तरह से उन्होंने उनको एक ग्रीन लाइट मिली है अमेरिका से। लेकिन ये जो एक्सपोर्ट वाला मामला मैंने आपके साथ डिस्कस किया, इस पर आपको नज़र रखने की ज़रूरत है। ये जो फिगर्स बढ़ी हुई आपको नज़र आएंगी, इसमें दूसरे फैक्टर्स भी होंगे। इसका मतलब ये नहीं होगा कि india out campaign कोई वहाँ पर या बायकॉट इंडियन प्रोडक्ट्स कैंपेन जो है वो फेल हो रही है वहाँ पे।